तो गाइस, Realme CT3 device में Realme UI 2.0 का फर्स्ट बैच बीटा अपडेट कब तक देखने के लिए मिलेगा और साथ ही मैं बात करेंगे इसके फाइल साइज और ये अपडेट कितने सीट्स पे रिलीज होगे और इस अपडेट का फुल प्रोसेस क्या होगा तो गाइस, अगर आप ये Realme CT3 device के यूजर से अगर आप वीडियो को देखने में इंट्रेस्टेड तो वीडियो को फूल बॉस जरूर करना तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके विडियो को जरूर प्रेस कर देना तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं कि Realme CT3 device में रिसेंटली एक अपडेट देखने के लिए मिला था जिसका वर्जन था A.59 का तो गाइस, अगर आप है Realme CT3 device को Realme UI 2.0 के फर्स्ट बैच बीटा अपडेट में अपडेट करने के लिए तो गाइस, Realme CT3 device को A.59 में अपडेट करके रखना है तो गाइस, अब आगे बात करते हैं इसके फुल प्रोसेस के वारे में तो गाइस, यह सबसे पहले आपको Realme CT3 device के setting and software अपडेट पे किलिक करना है उसके बाद गाइस, जैसी software अपडेट पे किलिक करेंगे उसके बाद आपके सामने एक page खुल के आएगा, software अपडेट ही लिखा हुआ रहागा उसके बगल में एक आपको setting का आइकन दिखेगा उसके क्लिक करना, उसके जैसी क्लिक करेंगे तो आपको trial version का option दिख जाएगा उसके क्लिक करना, उसके जैसी क्लिक करेंगे आपको फिर Realme UI 2.0 का एक option दिख जाएगा early access भी लिखा हुआ रहेगा, तो गाईज वो वाला page खुल के आएगा, तो गाईज उसके आपको क्लिक करना, उसके जैसी क्लिक करेंगे तो सामने आपके एक form खुल के आएगा, जिसमें आपको email ID और phone number दोनों का option दिया हुआ रहेगा फिल करने के लिए तो गाईज यहां पे आपको यह दोनों optional है, यह दोनों में से कोई एक को फिल करके आप जैसी apply now पे क्लिक करेंगे तो गाईज Realme UI 2.0 के बीटा अपडेट के लिए आपका form apply हो जाएगा, तो गाईज आप बात करते हैं इस अपडेट के फाइल साइज के बारे में तो गाईज यहां पे इस अपडेट का फाइल साइज में भी आपको धाई से 3GB कर देखने के लिए मिल सकता है, तो गाईज अगर यहां बात करें इस अपडेट के फाइल सिट्स के वाले में तो गाईज इस अपडेट का फिर सिर्स यहां पे मेभी 400 से 500 ही देखने के लिए मिल सकता है, तो गाईज अगर आप यह रियल्मी सीट्री डिवाइस को realme UI 2.0 के first batch beta update में update करने के लिए interested तो guys आप active रहना क्योंकि यहाँ पर बहुत कम seats पे beta update रिलीज होते तो आप active रहेंगे तो आपको देखने के लिए मिल दाएगा तो आप form को apply कर लेंगे तो guys अगर आप बात करें कि realme CT device में realme UI 2.0 का first batch beta update कब तक देखने के लिए मिलेगा तो guys जैसा कि आप skin पे भी देख सकते हैं कि realme CT device में realme UI 2.0 का first batch beta update मार्च में ही देखने के लिए मिलना है तो guys यहां पे मार्च का आज इंडी डे है जो मार्च मंत का आज वो लास्ट डे है तो guys active रहना आपके realme CT device में realme UI 2.0 का first batch beta update देखने के लिए मिल सकता है तो guys आप active रहना क्योंकि यहां पर बहुत कम सीट्स पर beta update रिलीज होते है तो guys आज के वीडियो में एतना ही I hope कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक like ज़रूर कर देना अगर आप चैनल को पहली बार विजि यह वीडियो में